जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 नवंबर से 15 नवंबर तक के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये सात दिन 9 नवंबर से 15 नवंबर तक के सात दिन किस तरह से रहने वाले हैं। ये सात दिन बड़े महत्वपूर्ण हैं। इन सात दिनों में बहुत से ऐसे शुभ संयोग बन रहे हैं जिनका लाभ आपको बड़े ही अच्छे मिलने वाले हैं। बहुत से ऐसे नक्षत्र हैं, ऐसे योग हैं जो बेहद खास आपके लिए रहने वाले हैं। तो जानेंगे सब कुछ इस विस्तार से, कौन से वो नक्षत्र बनेंगे, कौन से वो योग बनेंगे जिनका प्रभाव आपके जीवन पर बड़ा ही पॉजिटिव होने वाला है। सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों, यहाँ आप सिंह राशि की बात कर रहे हैं 9 नवंबर से 15 नवंबर तक के बारे में। और अगर हम इन सात दिनों की चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो इस सप्ताह की शुरुआत 9 नवंबर अष्टमी तिथि से हो रही है। अष्टमी तिथि सुबह तक रहेगी, फिर नवमी तिथि रहेगी और कृष्ण पक्ष के सोमवार के दिन से हो रही है। इस दिन बड़ा ही अच्छा नक्षत्र रहेगा। और नक्षत्र की अगर देखी जाए तो देखिए 9 नवंबर का जो दिन है, इस दिन सोमवार के साथ मघा नक्षत्र का संयोग बन रहा है, जो कि महिलाओं से जुड़े सामान की खरीदारी के लिए बहुत ही खास माना जाता है। और चंद्रमा इस दिन कर्क राशि में होंगे। और इसके बाद जब 10 नवंबर का जो दिन है, मंगलवार का दिन, ये अपूर्व फाल्गुनी नक्षत्र के संयोग में इंद्र नाम का योग बन रहा है, जो इलेक्ट्रॉनिक सामान की खरीदारी के लिए शुभ माना जाता है और प्रॉपर्टी में निवेश या खरीदारी के लिए शुभ माना जाता है। इसके बाद जो 11 नवंबर का दिन है, इस दिन उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, वर्धमान योग है, चंद्र मंगल की दृष्टि होने से महालक्ष्मी योग बन रहा है। महालक्ष्मी योग का ऐसे उसमें बनना हर तरह की खरीदारी के लिए शुभ माना जाता है। और वैधृति योग बनने से औजार, मशीनरी, व्हीकल, इन चीज़ों की खरीदारी के लिए शुभ माना जाता है। इसके बाद 12 और 13 नवंबर का जो दिन है, धनतेरस का दिन है। अबूझ मुहूर्त यानी मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं है। प्रदोष और हस्त नक्षत्र का बड़ा ही लाजवाब योग है। भूमि, भवन, वाहन, आभूषण सभी चीज़ों की खरीदारी के लिए शुभ है। और 14 नवंबर ये दीपावली का दिन है। सूर्योदय के साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग शुरू हो जाएगा और रात्रि तक रहेगा। दिवाली पर 17 साल के बाद सर्वार्थ सिद्धि योग आया है, जो बेहद खास है लक्ष्मी पूजन के लिए। और इस दिन आप किसी भी तरह की खरीदारी कर सकते हैं। 15 नवंबर का दिन, ये भी अमावस का ही दिन है, सुबह तक अमावस रहेगी। और इस दिन जो दीप, इस दिन का जो चंद्रमा की स्थिति होगी, चंद्रमा इस दिन तुला राशि में होंगे सुबह तक। तो कर्क से और तुला राशि तक ये चंद्रमा की स्थिति रहेगी। तो सिंह राशि वाले लोगों के लिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि किस तरह से आपकी जो दिनचर्या है उसमें प्रभाव होगा, किस तरह से आपकी दिनचर्या जो है वो परिवर्तित होने वाली है।
सिंह राशि के लोगों के लिए चंद्रमा की स्थिति की अगर बात की जाए तो आपके बारहवें भाव से गोचर करेंगे। बारहवां, पहला, दूसरा और तीसरा, ये चार भाव आपके सक्रिय अवस्था में रहेंगे और इन्हीं के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन देखने को मिलेगा। किस तरह का मिलेगा? तो एक तो ये सप्ताह आपके घर हो या आपका कारोबार हो, आपके हर चीज़ में बड़ी व्यस्तता बनी रहेगी। कुछ तो त्योहारों की व्यस्तता रहेगी क्योंकि त्योहारों का सीज़न है, सबसे जो प्रमुख त्यौहार हैं ये अभी इस सप्ताह में है। दूसरा, आपके कारोबार में भी काम ज़्यादा होगा, दुकानदारी करते हैं तो बहुत ज़्यादा काम होगा, इसलिए ये सप्ताह व्यस्तता भरे रहने वाला तो है। और इस सप्ताह में काफ़ी सारा आपका जो समय है वो लोगों से मिलने जुलने में बीतेगा, कामकाज में बीतेगा। महिलाओं की यदि बात करें तो महिलाओं के लिए इस समय काम का जो प्रेशर है वो ज़्यादा रहेगा। जो कामकाजी महिलाएं हैं उन पर घर का भी और अपने ऑफिस का भी, इसलिए सेहत का विशेष ख्याल रखना होगा। सेहत संबंधी परेशानियां हो सकती हैं, जैसे हड्डी या मांसपेशी से जुड़ी समस्याएं इस समय हो सकती हैं। खर्चे भी बढ़ेंगे, खर्चे होने की तो देखिए पूरी पूरी आशंका है, त्योहारों का सीजन है तो खर्चे भी हो सकते हैं, लेकिन आपको ये अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखना होगा। इच्छाएं तो मन में जागृत होती रहती हैं, ये भी ले लें, ये भी ले लें, हर चीज़ की इच्छा होती है। ऐसे में आपको अपनी जेब पर नियंत्रण रखना है। जितनी आपकी कैपेसिटी है उतना ही आपको खर्चा करना है, ऐसा ना हो बाद में आपको पछताना पड़े। व्यापारियों के लिए बहुत उत्तम ये सप्ताह है, ज़बरदस्त ये व्यापारियों के लिए सप्ताह कहा जा सकता है। डेली इनकम वाले लोगों के लिए ये जो सप्ताह है बहुत खास होने वाला है। कामकाज का पूरा लाभ मिलेगा। जो वकील हैं, राजनेता हैं, समाज सेवक हैं या उनका खुद का कोई संगठन है, ऐसे लोगों के लिए भी ये जो समय है काफ़ी अनुकूल रहेगा। छात्रों के लिए, युवाओं के लिए थोड़ा सा ये समय अनुकूल, मतलब सामान्य कहा जा सकता है। कार्यक्षेत्र में उन्नति के योग भी बनेंगे और कुछ ऐसे सकारात्मक समाचार प्राप्त होंगे जो घर परिवार में खुशियां लेकर आएंगे। इस सप्ताह में आपकी सेहत में भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, हालांकि बदलाव नजर आएंगे लेकिन फिर भी थोड़ा ध्यान रख के आप चलें। परिवार में खुशियां दस्तक दे सकती हैं, कुछ नए लोगों का आना जाना हो सकता है, कहीं घूमने फिरने की प्लानिंग भी आप कर सकते हैं, घूमने फिरने का मन बना सकते हैं। यात्राओं का योग है और अगर कामकाज के सिलसिले में आप यात्रा करते हैं इस दौरान तो अच्छी सफलता आपको मिलेगी। कुछ मामलों में थोड़ा सा रिस्क लेकर आप चल सकते हैं, लेकिन जब तक हम रिस्क ले नहीं लेते तब तक हमारे काम में हमें आगे बढ़ने के मौके नहीं मिलते। कुछ कठिन निर्णय लेने पड़ सकते हैं भविष्य से जुड़े हुए, तो ऐसे निर्णयों को लेते समय आपको अनुकूलता दिखानी है।
सप्ताह का जो अंत होगा वो काफ़ी अच्छा आपके लिए है। अंतिम तीन दिन आपके लिए बहुत ही खास होने वाले हैं। प्रेम संबंध के लिए सुखद अनुभव ये सप्ताह लेकर आ रहा है। प्रेम आपका मजबूत होगा। सप्ताह की शुरुआत से ही प्रेम संबंध में कुछ शुभ समाचार मिल सकता है। विवाह के योग बन रहे हैं और इस दौरान आप अपने साथी के साथ अच्छा समय भी व्यतीत करेंगे। भविष्य की योजनाओं पर काम करेंगे। सप्ताह के अंत में किसी बड़े बुजुर्ग के आशीर्वाद से आपके लिए समय काफ़ी अनुकूल होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ऐसी स्थितियां भी आपके लिए बड़ी अच्छी बनी हुई हैं। सिंह राशि के लोगों के लिए शुक्र का जो गोचर है वो आपकी आर्थिक क्षमताओं को संपन्न बनाने वाला है, आपको अच्छे अवसर दिलाने वाला है। अपने प्रयासों को जारी रखें, प्रगति निश्चित रूप से मिलती जाएगी। आप कोई उत्पादन करते हैं या किसी विक्रय के क्षेत्र में हैं, राजनीतिक हैं, सामाजिक जीवन में किसी ऐसे काम से जुड़े हुए हैं, तो वहाँ आपको निश्चित तौर पर मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी। ऊर्जावान आप रहेंगे, बिजी रहेंगे, लेकिन ऊर्जावान भी रहेंगे, इसलिए अपने सभी कामों को समय से कर पाएंगे। आपकी सोच बहुत अच्छी होगी। अपने घर परिवार के प्रति आपकी सोच से माहौल जो है बहुत अच्छा रहेगा। इस दौरान आप अपनी आय को बढ़ाने का काम करेंगे, अपनी क्षमताओं के बल पर अपनी जिम्मेदारियों को निभाने में कामयाब होंगे। इस दौरान जो विद्यार्थी हैं उनके लिए देखिए समय तो अनुकूल है, हालांकि आपकी पढ़ाई काफ़ी डिस्टर्ब इस समय होने वाली है, तो आपको ध्यान रखना है, अपनी पढ़ाई पर आपको ज़्यादा फोकस करके चलना होगा। और जो चौदह, तेरह और चौदह नवंबर का दिन है, ये माँ लक्ष्मी के सबसे महत्वपूर्ण दिन है, माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने के लिए। एक तो तेरह नवंबर का जो दिन है इस दिन, और एक का चौदह नवंबर का जो दिन है इस दिन, आप इन दो दिनों में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करें, क्योंकि बड़े अच्छे योग हैं इन दिनों में। अगर आप माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं, उन्हें प्रसन्न करते हैं, तो माँ लक्ष्मी आपके घर को धन धान्य से भर देंगी। अपने लक्ष्य पर ध्यान दें, अपने काम के प्रति समर्पित रहें और सबके लिए अच्छा सोचें। सबके लिए अच्छा सोचेंगे, प्रसन्न रहेंगे, घर में कलह नहीं होने देंगे, तो माँ लक्ष्मी स्वयं ही आपकी इच्छाओं को पूरा करेगी। आप इन दिनों में बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। आप इन दिनों में दान पुण्य जरूर करें। जैसे तिल की जो गजक होती है उसका दान आप धनतेरस और दिवाली के दिन करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।